आज हम बढ़ाएंगे एक चीज ओमलेट जिसमें काफी सारी सबजों का इस्तमाल करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आसानी से सिखा लेते हैं तो बहुत ही हेल्दी और अच्छा उप्चन है ब्रेकफास्ट के लिए आप इसे स्लैक्स में भी सर्व कर सकते हैं तो रेसिपी को पूरा जरूर देखिए का और पसंद आए तो प्लीस लाइक करना बिल्कुल ना भूले इसके लिए मैंने चार अंडे लिए हैं दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ तो उसी के कॉटिंग बागी सारे इंगिडेंस मैजर की हैं अंडो को तोरके हमें एक मिक्सिंग बॉल में एट कर देंगे और उसे अच्छी तरह से हमें विस्क कर लेना है आप चाहें तो फोक से भी ये काम कर सकते हैं इसे तब तक मिलाईए जब तक की एक यॉक पूरी तरह से मिल ना जाए तो हार्डली आपको आदे मिनट का समय लगेगा इसे मिलाने में तो यहाँ पे देखिए ची तरह से मिक्स कर लिया है मैंने तो जैसे ये मिल जाए उसके बाद हम इसे बागी की चीज़े आट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हम डालेंगे इसमें 2 टेबल स्पून के लगबग दूद तूर डालें से ओमलेट काफी फलब भी बनते हैं और सौप बनते हैं तो ज़रूर एट कीज़ेगा अब डालेंगे ब्लैक पेपर पॉडर एक चोटाई चोटी चमच की लगबग इसके साथ यहाँ पर नमक एट कर देंगे नमक थोड़ा ध्यान से डालेगा क्योंकि चीज में भी नमक होता है और हम इसे बटर में बना रहे हैं जोकि सौल्टेड है तो उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर नमक एट कीजिए बिला लेंगे सबको अब बारियात यह स अब शिमला मिर्च और प्याज लिया है आप चाहे तो इसमें बारिक कटवर टमाटर और मशरूम भी आट कर सकते हैं सब को हम एक के मिक्शर में एट कर देंगे और इस स्टेज पे आप जाएं तो इसमें बारी कटिवी धन्या की पत्ती, हरी मिर्च भी आड़ कर सकते हैं तो काफी सारे वेरियेशन्स आप इसमें ट्राइ कर सकते हैं सबको मिला लेंगे अच्छी तरह से और यहाँ पे आपको मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ दूर डालने के कारण यह थोरी सी पतली होती है यह देखें तो यहाँ पे हमारा एक मिक्शर बिल्कुल तयार है ओमलेट बनाने के लिए तो अब हम बनाना शुरू करेंगे तो इसके लिए एक पैन गरम किया मैंने गैस का फिल्म लो कर दीजिए एड करेंगे इसमें दू चमच के लगपक बटर आप इसे देल में भी बना सकते हैं तब भी यह बहुत टेस्टी बनेंगे बटर को हलका सा मेल्ट कर लीजिए पूरी तरह से नहीं नहीं तो वो जलने लगता है और मिक्शर पोर करने से पहले उसे एक वार इस तरह से ज़रूर मिला लीजिए नहीं तो ब्लैक पेपर पॉडर नीचे में बैठ जाता है तो यहाँ पे इसे हम ढाल देंगे पैन में और इसे लबबक 10 सकेंड तक पकने दीजिए अब यहाँ पे हम स्पैचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे तो पीछे जो स्पैस बनेगा उसमें फिर से एक मिस जड़ा जाता है तो इस प्रोसेस को करने से आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनती है और इस तरह ओमलेट बनाने से वो काफी थिक बनती है तो यह बहुत अच्छा टिप है आप इसे फॉलो कर सकते हैं कुछ दिर के बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे यह देखे और आप बीच में देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स बन रही है यह देखे और जहाँ जहाँ स्पेस से वहाँ पे एग मिक्सचर इस तरह से आ जाती है तो लगभग आदी मिनट के बाद आप देखेंगे कि यह नीचे से सेट हो जाएगा तब आप इस प्रॉसेस को करना बंद कर दीजे और जो लेयर्स बनती है उसे इवनली स्प्रेट कर दीजे तो लगभग एक मिनट के बाद यहाँ पे देखे अब जो हम स्पेस बना रहे हैं उसमें एग मिक्सचर नहीं आ रहा है यानि कि वो नीचे से सेट हो चुका है तो अब इस प्रॉसेस को हम नहीं करेंगे अब इसे पकने देते हैं तो लगभग आदे मिनट के बाद यहाँ पे नीचे समेने चेक कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आए है और यह पक चुका है अब हम इसे फ्लिप करेंगे तो यहाँ साइट्स को थोड़ा सा लग कर लेते हैं और यह देखें अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी इसे फ्लिप कर सकते हैं लेकिन यह प्रॉसेस मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तो एक प्लेट रखने के बाद मैंने उसे फ्लिप किया अब वापस से पैन में अट कर दूँगी तो थोड़ा सा यह हैवी हो जाता है तो इसके लिए स्पैचुला से तूटने का ड़रता है तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रॉसेस इस्तेमाल किया है अगर आप स्पैचुला से फिलिप करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए अब वापस चीज से पैन में रख देते हैं इस तरह से यहां पर इसमें चीज स्प्रेट करेंगे तो इसके लिए यहां पर मैंने मौजरेला चीज लिए आप कोई भी प्रॉसेस चीज इसमें इसमें कर सकते हैं आप चाहें तो चीज स्लाइस भी इसमें एट कर सकते हैं या फिर इस तरह से ब्रिक जो मिलता है उसे ग्रेट कर लीजिए और फिर एट कीजिए तो यहां पर एक साइड हम इसे अच्छी तरह से स्प्रेट कर देंगे क्योंकि हमें इसे फिर से फिलिप करना है त साइट पकने देंगे और फिर से फ्लिप करेंगे तो यहां पर देखे आधमनेट हो चुका है तो अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं और यहां पर देखे कितना च्छक कलर आया है तो लगबग आधमनेट के लिए दूसरी साइट भी पका लेंगे तो यहां पर आधमनेट हो करमा करम सर्व कर लेते हैं तो यह आप टेक्शिय देख सकते हैं यहां पर अब इसे में काट की दिखाती हूं तो यहां पर हम चेक कर लेते हैं कि अंदर से चीज मेल्ट हुआ है कि नहीं तो यहां पर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से चीज मेल्ट हुआ चुका है क इतना colorful लग रहा है और मैं आपको नजदीक से इसका texture दिखाती हूं तो यह देखिए चीज कितनी अच्छी तरह से melt हुआ है इसमें तो यहां पर आप omelette की thickness देख सकते हैं अंदर में इसकी layers आप कर सकते हैं तो वह जो टिप हमने फॉलो की थी उसे जरूर फॉलो कीजिएगा इस तरह से आप omelette बनाएए आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी इसे कर्मागरम सर्ब कीजिए तो इस रेसिपी को बिल्कुल इसे तरह से जरूर ट्राय कीजिएगा उमीद है आपको पसंद आएगी अगर अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए ज्यादा ज्यादा शेयर करना मत बूलिए मेरे चैनल पर आप